नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। आज तारीख है आपकी 3 नवंबर 2021 की। शिक्षा संबंधित क्या सभी अपडेट हैं करके सभी की बात करते हैं। सबसे पहली अपडेट है आपके एक डीएलएड के संदर्भ में नोटिफिकेशन जो है वो जारी किया गया है, जिसमें जो रिक्त पद है डीएलएड के उनको शत प्रतिशत भरे जाने के उद्देश्य से क्या कर दिया गया है, डायरेक्ट एडमिशन जो है सीधे प्रवेश की कार्यवाही जो है उसके लिए समय सारणी जारी की गई है। इसमें ये लिखा है कि 8/11/2021 से 13/11/2021 तक रिक्त जो सीट है उन पर अभ्यर्थी जो है डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हैं और इसके लिए समय और तिथि भी दी गई है। प्रतिदिन 10 बजे से पूर्वाह्न से 4 बजे अपराह्न तक आवेदन पत्र जो है वो प्राप्त करना और प्रतिदिन अपराह्न 4 बजे से 5 बजे तक जो अभ्यर्थी हैं उनकी मेरिट लिस्ट बनाकर नोटिस बोर्ड पर जो है वो चिपका देना और साथ ही साथ दूरभाष या मैसेज के माध्यम से भी सूचित करना और वेबसाइट पर जो है वो लॉक करना। साइड में 15/11/2021 जो तिथि है ये प्रवेश के लिए अभ्यर्थियों की सूचना वेबसाइट पर रिपोर्ट किए जाने की अंतिम तिथि है। ये जो है आपकी ऑफिशियल वेबसाइट भी दे रखी है। साथ ही साथ इसमें यह भी लिखा है कि जो भी सीटें हैं उनको शत प्रतिशत भरे जाने के उद्देश्य से आरक्षित विशेष आरक्षण श्रेणी के जो रिक्त पद है उनको अनारक्षित यानी कि अनरिजर्व श्रेणी की सीट पर परिवर्तित करते हुए सीधे प्रवेश की जो कार्यवाही है वो जो है वो की जाएगी। और जिनका प्रवेश जो है वो एक रैंक से लेकर दो लाख चालीस हजार एक सौ चौवन तक के ऐसे अभ्यर्थी जिनका प्रवेश नहीं हुआ है उनसे ही रिक्त सीटों पर प्रवेश की कार्रवाई सुनिश्चित की जाएगी। ऐसे अभ्यर्थी जिनका प्रवेश सुनिश्चित किया जा चुका है उन्हें फिर किसी भी प्रकार से प्रवेश प्रक्रिया में सम्मिलित नहीं किया जाएगा। और ये भी लिखा है कि निजी संस्थान में जो रिक्त सीटें हैं उनके सीधे प्रवेश के लिए अपना आवेदन जो है वो प्रस्तुत करना करेंगे और निजी संस्थानों द्वारा अभ्यर्थियों के जो आवेदन है उसके प्रति रिसिप्ट उपलब्ध जो है वो कराना अनिवार्य होगा। अभ्यर्थी अपनी डीएलएड ऑनलाइन आवेदन की जो प्रिंट वेबसाइट है इससे डाउनलोड कर सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट से, और जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर विजिट करके आईडी पासवर्ड के माध्यम से डायरेक्ट एडमिशन के लिंक पर जाकर अभ्यर्थियों के जो रजिस्ट्रेशन नंबर है उसको अंकित करते हुए प्रवेश के लिए अभ्यर्थियों को लॉक रिपोर्ट करना सुनिश्चित जो है वो किया जाएगा। बाकी उसी के बारे में सारी चीज़ें बताई गई है। इसी के संदर्भ में न्यूज़ भी देखिए आज प्रकाशित हुई है कि डीएलएड में रिक्त सीटों पर कॉलेज ले सकेंगे सीधे प्रवेश, और इसमें भी वही निजी कॉलेज 8 से 13 नवंबर के बीच आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों को सीधे दे सकते हैं प्रवेश, उसी के बारे में बताया गया है। अगली न्यूज़ एक दशमलव तीन दो लाख खाली सीटों पर 8 से सीधे प्रवेश डीएलएड, इसमें भी देखिए वही सारी चीजें जो है वो बताई गई है। अगली न्यूज़ है 414 होम्योपैथिक फार्मासिस्ट जो है वो भर्ती। तो उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग जो है उसने मंगलवार को होम्योपैथिक फार्मासिस्ट के कुल 420 पदों पर 414 पात्र जो है वो पाए हैं। आयोग के अध्यक्ष जो प्रवीर कुमार है उनकी अध्यक्षता में इनके परीक्षा परिणाम को मंजूरी देते हुए इस इसे जो है वो जारी कर दिया गया है। जो ऑफिशियल वेबसाइट है U P triple S C dot G O V dot in, इस पर जाकर देखा भी जा सकता है। अगली भी देखिए न्यूज़ इसी से संबंधित है कि होम्योपैथिक फार्मासिस्ट भर्ती में चार सौ चौदह का चयन आयोग ने जारी किया अंतिम परिणाम, कट ऑफ भी जो है वो जारी। यहाँ पर श्रेणीवार कट ऑफ भी दे रखी है, जो भी इससे संबंधित है वो देख सकते हैं। अगली न्यूज़ है DIWALI के बाद बाईस हजार जो है वो भर्तियाँ, अधीनस्थ सेवा चयन आयोग गा जो है समूह गा उसके खाली पदों को भरेगा। इसी माह से जो है वो विज्ञापन भी निकलेगा। पाँच चरणों में होगी जो है वो भर्ती, जनवरी से फरवरी के बीच परीक्षाएँ होंगी। पचास हजार के करीब पद खाली है समूह गा के बाद में और भर्तियाँ होंगी। यूपी में अब नौकरी पाने के लिए सिफारिश की जरूरत नहीं है, ये उनका स्टेटमेंट दिया हुआ है जो मुख्यमंत्री है। साथ ही साथ ये भी इसमें क्लियर किया गया है कि आचार संहिता से पहले विज्ञापन आपका देखने को मिलेगा, जिसमें लिखा है कि जिससे किसी तरह का कोई विवाद न फंसे। आयोग के अध्यक्ष प्रवीर कुमार सदस्यों के साथ इस संबंध में बैठक कर चुके हैं, जिससे भर्ती के लिए जो संशोधित परीक्षा कार्यक्रम है वो जल्द जारी किया जाएगा। पचास हजार से ज़्यादा पद जो है वो खाली है, परंतु ऊपर पदों की संख्या बाईस हजार के बारे में बताया गया है। पहले किन पदों पर भर्ती होगी वो यहाँ पर लिखा है, जिसमें राजस्व लेखपाल के सात हजार आठ सौ बयासी पद, स्वास्थ्य कार्यकर्ता और समीक्षक पद जो है उसके नौ हजार समथिंग में है, कृषि के जो इससे संबंधित है ढाई हजार, कनिष्ठ सहायक और आशुलिपिक दो हजार, प्रयोगशाला प्राविधिक और एक्सरे प्राविधिक बारह सौ। तो ये सभी है। अगली न्यूज़ है COMPUTER OPERATOR भर्ती आवेदन जो है वो आज से, प्रोग्रामर श्रेणी टू प्रबंधक सिस्टम के लिए भी लोक सेवा आयोग ने जो है वो आवेदन मांगे हैं। अगली न्यूज़ है COMPUTER OPERATOR पद के लिए आवेदन आज से, उसमें भी देखिए वही सारी चीज़ें लिखी है, ऑफिशियल वेबसाइट दे रखी है, इस पर विजिट करके आप देख सकते हैं। अगली न्यूज़ है बयालीस फीसदी ने दी टीयर वन की परीक्षा एम टी एस दो हज़ार बीस पाँच अक्टूबर से दो नवंबर के बीच संपन्न हुई परीक्षा, तो टोटल कंप्लीट हो गई उसी के बारे में लिखा है। अगली न्यूज़ है यूपी बोर्ड से रिलेटेड कि ओ एम आर सीट पर परीक्षा देंगे नौवीं के जो है वो छात्र, तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के तहत बोर्ड ने बहुत बड़ा बदलाव किया है। लिखित परीक्षा के सत्तर अंकों के प्रश्न पत्र को दो भागों में बांटा गया है। प्रश्न पत्र के लगभग तीस परसेंट यानी कि बीस अंक का प्रथम भाग बहुविकल्पीय होगा, उस जिसका उत्तर ओ एम आर सीट पर देना होगा, और जो सत्तर नंबर के प्रश्न पत्र दूसरा भाग वो वर्णनात्मक प्रश्न का जो है वो होगा। अगली न्यूज़ है शिक्षक भर्ती में पिछड़ गई मेधावी बेटियाँ, यहाँ पर जो है वो C B S E, C I C C I S C, U P board, इन सभी के बारे में बताया गया है। दो हज़ार इक्कीस टी जी टी पी जी टी के टॉपर में गिनी चुनी लड़कियां, तेईस प्रवक्ता के विषय में अट्ठारह में पुरुष अभ्यर्थियों ने किया है टॉप। इस टाइप से सारी चीज़ें इसमें निकली हैं। एसएससी के एमटीएस वाले हमने अपडेट आपको ऊपर ही दे दी। अगली इग्नू से रिलेटेड है कि इग्नू आवेदन की अंतिम तिथि जो है वो बढ़ा दी गई है। इलाहाबाद डिग्री कॉलेज अध्ययन केंद्र के जो समन्वयक हैं उन्होंने बताया है। अब जो तिथि हो गई वो बारह नवंबर जो है वो हो गई है।
अगली न्यूज़ है, समूह गा जो भर्तियाँ उसमें अंग्रेजी जो है वो जरूरी, बाईस हजार जो पद पर भर्तियों की ऑनलाइन प्रक्रिया है उसी के संदर्भ में लिखा गया है कि आयोग का मानना है कि अंग्रेजी और कंप्यूटर इनकी जानकारी सबसे ज़्यादा जरूरी है। सेकंड लास्ट न्यूज़ है इस वीडियो की, दो साल बाद बैक पेपर वाले अभ्यर्थियों को किया गया उत्तीर्ण। यहाँ पर प्रदेश के राजकीय, अनुदानित और निजी पॉलिटेक्निक से 2019 में पढ़ाई करने वाले जो 11,000 से ज़्यादा अभ्यर्थी हैं उनको दो साल के बाद राहत मिली है और उसी के बारे में यहाँ पर लिखा गया है। अगली और इस वीडियो की लास्ट न्यूज़ देखते हैं। इसके अलावा वीडियो पसंद आए तो लाइक भी करते रहिएगा। कि सात हज़ार नौ सौ पैंसठ करोड़ की रक्षा खरीद को मिली जो है वो मंजूरी। करंट अफेयर से रिलेटेड जो है ये न्यूज़ है। मेक इन इंडिया के तहत 12 हेलीकॉप्टर की जो है वो होगी खरीद। यहाँ पर नई दिल्ली से न्यूज़ है कि रक्षा मंत्रालय ने सात हज़ार नौ सौ पैंसठ करोड़ रुपए के जो हथियार हैं, रक्षा उपकरण है, उसके लिए खरीद को मंजूरी दी है और जिसमें हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड से 12 लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर जो है वो खरीदे जाएंगे। थोड़ा सा करंट अफेयर से रिलेटेड भी आप याद रख सकते हैं। आज में इतना ही। वीडियो पसंद आया लाइक कीजिएगा और लोग साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगले अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।